और दोस्तों, आप सबका krushi info चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं लीफ माइनर टूटा एब्सोल्यूटा या नागाड़ी। दोस्तों एक ही है जहाँ पर हम नागाड़ी को ही अंग्रेजी में लीफ माइनर कहते हैं और नागाड़ा के बदलते अवस्थाओं में टूटा एब्सोल्यूटा का भी जीवन क्रम आता है। तो पहले हम समझ लेते हैं लीफ माइनर को कंट्रोल करने के लिए हमें किन किन बातों पर ध्यान देना जरूरी है। सबसे पहले हम बेसिक ही नहीं जान पाएंगे दोस्तों, तो हम उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो उसके बदलते अवस्था पर हमें ध्यान से देखना है, तब जाके हम समझ पाएंगे कि हमें उसको कंट्रोल कैसे करना है। हर चीज़ के हम बेसिक नॉलेज जब भी रखते तब जाकर हम उस चीज़ पर काम कर पाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप पत्तियों में देख रहे होगे वो सफ़ेद से निशान जो बनाते बने हुए होते हैं उसे हम लीफ माइनर कहते हैं या नागाड़े कहते हैं। तो दोस्तों, जो लीफ माइनर का पतंग होता है वो उसमें अंडे देने के बाद उसमें जो सूक्ष्म माइक्रो सेमी में भी नहीं नापा जा सकता, इस तरह का एक जो होता है। और वो अपनी दिनचर्या सात छः से सात दिनों में वहाँ से हरित द्रव्य का रस रस चूस कर पत्तियों में से वो अपना जीवन क्रम बढ़ाता रहता है और उसकी अगली अवस्था में वो लार्वा बन जाता है, जहाँ पे आप स्क्रीन में देख रहे होंगे अभी इस, इस जैसा वो बन जाता है। और वहाँ से वो पत्तियों से लगकर, या तो वो पत्तियों में ज़्यादा पैमाने पर अगर वो प्रादुर्भाव है तो वो पत्तियों पर गिर जाता है। फिर पत्तियों पर ऐसे घूम कर वो पूरा वहाँ का सूक्ष्म अन्न द्रव्य तो निकाल लेता है, खा जाता है। और आप देखेंगे इस तरह का पापुद्रा बन जाता है वो। तो जब ये तो हो गई पत्तियों की बात, जब वो ये फल पर गिर, गिरता है तो फल पर गिरने के बाद वहाँ पर इस, इस तरह के निशान वो बना देता है। वो बहुत सारे होल्स आपके टमाटर में बन जाते हैं। और ऐसा होने के बाद क्या होता है दोस्तों कि आपको टमाटर मार्केट में आप वो बेच ही नहीं सकते, मतलब वो बदला माल के कहलाता है। समस्या बहुत विकट हो जाती है और वहाँ से वो लार्वा के इल्ली में तब्दील हो जाता है। और इल्ली जब बड़ी हो जाती है कुछ दिनों बाद तो उसका वो एक्स यानी कि पतंग बनकर वो उड़ जाता है। फिर से वही जीवन क्रम फिर से शुरू होता है, जहाँ पर वो पत्तियों में अंडा देगा, अंडों से लार्वा बनेगा, लार्वा से वो इल्लिया बनेगा और इल्ली से फिर से वो पतंग बन के उड़ेगा। तो ये जीवन चक्र चार अवस्था में घूमता रहता है दोस्तों। तो हम किसी क्या करते हैं, या तो किसी दवा से हम पत्तियों के सफ़ेद जो निशान बने हुए थे वह कंट्रोल करते हैं। दो चार दिन तक हमें वो ब्लैक स्पॉटेड बने हुए दिखाई देते, यानी कि हम समझ लेते कि कंट्रोल हो गया। लेकिन फिर तीन चार बाद दिन देखते ये फिर से बढ़ने शुरू हो गए। तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों कि हम उसकी हर अवस्था को कंट्रोल नहीं कर रहे, या हमने किसी इल्लियों को मारने की दवा मार ली, जैसे आपका फेम हो गया, कोराजन हो गया, और ये अदर किसी कंपनी का हमने दवा ले ली, तो उनसे उसी अवस्था पर काम किया हो, हो जाता है और उसी तरह से हमें पूरे रिजल्ट नहीं आते, समस्या और विकट हो जाती है, हमारे खर्चे पर खर्चा होता ही रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको यही बताने वाले हैं अभी कि आपको उसको कंट्रोल कैसे करना है चार अवस्थाओं में। तो दोस्तों ये बात जानने से पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों यहाँ पर जो होता है पतंग यानी कि वैक्स, उसको हम किसी भी दवा से नहीं मार सकते। मैं खुद किसान हूँ और मैंने ये मिर्च के थ्रिप्स कंट्रोल के वीडियो में भी बताया है कि वह इसको मारा नहीं जा सकता है आसानी से। जब भी हम किसी दवा का उस पर छिड़काव करते हैं तो उसके आने वाली पीढ़ी में वो रोग प्रतिकार शक्ति उस दवा की तैयार हो जाती है। तो वह इसको हमने पहले ट्रैप करना है। जैसे कि आप मार्केट में जाओगे तो आपको टू टाइप लुटा के नाम से ट्रैप मिल जाएगा। तो उनको लिए कहा जाता है कि एक एकड़ के लिए वो चार पाँच सही है। लेकिन दोस्तों समस्या बड़ी है इस टाइम पर है, तो आपको मेरे खुद के एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ कि आपको तीस चालीस या पचास तक वो लगाने चाहिए चाहिए। आप एक एकड़ में चालीस पचास अगर ट्रैप लगा लेते हो तो पूरी तरह से आप वो इसको ट्रैप कर लेते हो। वो को ट्रैप करने के बाद पत्तियों पर वो निशान बनने बंद हो जाते हैं, यानी कि वो अंडे दे ही नहीं पाते, तो आगे जाके वो समस्या नहीं आती। तो पत्तियों पर जो सफ़ेद निशान बने हुए होते हैं उनके लिए हमें डेलीगेट का यूज़ करना है दोस्तों। तो डेलीगेट का यूज़ हमें जो करना है वो पर लीटर के लिए वन एम एल, यानी कि सौ लीटर के लिए हमें सौ एम एल का डेलीगेट का इस्तेमाल करना है। इससे अच्छे रिजल्ट आकर हमें बोले जो पत्तियों पर जो निशान बने हुए होते हैं वो मिटी जाते हैं, मतलब अच्छे से कंट्रोल हो जाता है। और फिर बात हमें यहाँ आती है दोस्तों, अगर आपके यहाँ टूटा का यानी कि लीफ माइनर का समस्या बहुत बड़े पैमाने पर हो चुका है, आपके फूलों में होल दिखाई दे रहे हैं ये बारीक बारीक से जैसे कि आप देख रहे हैं, तब आपको एपीएमसी की क्रोप्राइमा का इस्तेमाल करना है। कोराजन का ही अगला वर्जन है वो, ज़्यादा परसेंटेज में क्रोप्राइमा। उसका सत्रह ग्राम का पैकेज का आपको सौ लीटर के लिए इस्तेमाल करना है। उसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं दोस्तों। तो अगर आपके किसी की फसल अगर थोड़ा एक कुछ दिनों में शुरू होने वाली है, मतलब अभी कुछ पंद्रह बीस दिन बाकी है आपकी फसल शुरू होने में, तो तभी अगर आप क्रोपाइमा का फसल स्प्रे लिया तो आगे चलकर उसकी प्रॉब्लम नहीं आती, मतलब आपके फलों में तो, तो डंठल में या वहाँ पे होल नहीं बनते, तो ये समस्या हल हो जाती है। तो इन बातों का हम अगर ख्याल रखें तो अच्छे से हम लीफ माइनर को कंट्रोल कर लेते हैं। यहाँ पे फिर भी बात अभी ख़त्म नहीं हुई दोस्तों, अभी ज़रूरी बात आपको बाकी है। तो इस सब में हमें इन बातों का ख्याल रखना है कि जैसे मौसम, जैसे आसमान में अगर बादल निकल रहे होते तो उस टाइम पर उनका प्रकोप बढ़ जाता है, तो ऐसे समय पर भी आपको डेलीगेट का स्प्रे लेना होगा। अमावस्या आ गई, पूर्णिमा आ गई, ऐसे टाइम पर भी आपको डेलीगेट हुआ, क्रोप्राइमा हुआ, एक्सपोनस का भी आप स्प्रे ले सकते हो। एक्सपोनस का भी आपको सत्रह एम एल का जो पैकेज आता है उसका यूज़ सौ लीटर के लिए करना है दोस्तों। इससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट आ जाते हैं। और बड़ी समस्या तब हो जाती है जब हम ट्रैप नहीं लगाते, या फिर लीफ माइनर को कंट्रोल करने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट ज़्यादा जो ज़रूरी बात है वो है ट्रैप की। तो ट्रैप लगाना भूलना ही मतलब आप कितना भी दवा चला लो कोई फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों अगर आपने ट्रैप नहीं लगाया तो। खर्चा थोड़ा हो जाता है, थोड़ा महंगा ट्रैप का खर्चा बढ़ता है, लेकिन अगर पूरी फसल ही बर्बाद हो गई तो किस काम का अगर आप खर्चा बचाने जाओगे तो। इसलिए फसल आप चाहते हो कि ख़राब ना हो तो ये बात ज़रूरी है कि आपको आपकी फसल में टूटा का ट्रैप लगा लेना चाहिए। टूटा का ट्रैप लगाने से ही शुरुआत करनी होगी आपको, तब कहीं जाकर आपको आपकी फसल में लीफ माइनर की रोकथाम आप कर लोगे। तो वीडियो अंत तक देखने के लिए सारे दोस्तों का शुक्रिया। और दोस्तों सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइबर अगर मेरे आप टू या फाइव थाउजेंड तक पहुंचा देते हो तो मैं आपको हर फसल की फर्स्ट स्टेज से लास्ट स्टेज तक की सारी वीडियो आपको बना के दे दूंगा। उसके लिए आप दोस्तों सपोर्ट कीजिए, ताकि ज़्यादा नहीं मैं कुछ कह रहा हूँ, टू थाउजेंड या फाइव थाउजेंड तक मेरे सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए। चैनल को थोड़ा शेयर कीजिए ताकि और दोस्तों हम जुड़ सके।